Hello dear students, good evening to all. मैं रविकांत आप सभी का वेलकम करता हूं Vinayak nursing academy में। और आज डियर हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं Digestive System या फिर जीआई सिस्टम। तो इसके अंदर आज के लेक्चर में हम लोग बेसिक्स पढ़ेंगे, लाइक एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी के अंदर हम लोग पढ़ेंगे embryonic development of the GI system. इसके अलावा एपिथेलियम टिश्यू क्या होता है और Histology, साथ में हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं डियर, Histology भी डिस्कस करेंगे। जीआई सिस्टम की Histology को भी हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है डियर। तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि Vinayak nursing academy की एप्लीकेशन को आप अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर करिए, उनको भी बताइए कि इस तरीके से हम लोग पढ़ा रहे हैं, किस तरीके से हम लोग एजुकेट कर रहे हैं डियर, ठीक है। और अगर आप एंजॉय कर रहे हैं vna के साथ स्टडी को तो 5 स्टार रेटिंग अवश्य दें और अपना एक प्यारा सा रिव्यू जरूर लिखते रहिए डियर। और हार्डवर्क करते रहिए, मेहनत करते रहिए, क्योंकि yes dear, don't stop when you tired. आपको थक जाओ तब नहीं रुकना है, stop when you are done. जो आपने सोचा है, जो आपने टारगेट बनाया है वो अचीव कर लो, उसी दिन आपको रुकना है। अदरवाइज थकने से रुकने का कोई आपके पास में ऑप्शन नहीं है डियर, ठीक है। चलेगा, आगे बढ़ेंगे डियर, बात करते हैं embryonic development of GI system की हम लोग पढ़ेंगे, देन आफ्टर Histology पढ़ेंगे। तो एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट का मतलब होता है डियर, जैसे हर सिस्टम अपन पढ़ रहे हैं एमएसएन के अंदर कोई भी सिस्टम पढ़ रहे हैं, सबसे पहले एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट में पढ़ाता हूं, ठीक है। तो अब बात करेंगे जीआई सिस्टम का एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट थर्ड वीक से स्टार्ट हो जाता है डियर। थर्ड और फोर्थ वीक में जो है एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट स्टार्ट हो जाता है from the both mesoderm and endoderm, याद रखिएगा। यस, तो embryonic development of GI system कब स्टार्ट होता है dear? Start, starts at third week. Yes, और रेंज वाइज आए तो डियर 3 टू 5 वीक, 3 से 5 वीक के अंदर जो है एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट होता है। एक एक ऑप्शन में आए तो थर्ड वीक में जो है एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट स्टार्ट हो जाता है जीआई सिस्टम का। फ्रॉम किससे होगा dear? Yes, from, from yolk sac, yolk sac. Yes dear, yolk sac folds. Yolk sac fold में डियर दो फोल्ड बनेंगे और दोनों फोल्ड बनते हैं डियर एंडोडर्म से, endoderm and dear second fold is mesoderm, mesoderm. तो इसका मतलब जीआई सिस्टम का फॉर्मेशन किससे होता है डियर? योक सैक से होता है। और योक सैक से ही अपन ने पढ़ा है डियर किसका फॉर्मेशन होता है, ब्लड का फॉर्मेशन भी किससे होता है, योक सैक से ही होता है, ठीक है। ब्लड सेल्स के अंदर हेमाटोलॉजी पढ़ा है उस टाइम पे मैंने बताया था। अब बात करें, मैंने बताया कि जीआई सिस्टम एंडोडर्म से भी बनता है और दूसरा डियर मीजोडर्म से भी जीआई सिस्टम का फॉर्मेशन होता है। एंडोडर्म सबसे अंदर वाली लेयर, फिर मीजोडर्म और सबसे बाहर एक्टोडर्म होती है, ये अपन ऑलरेडी जानते हैं, ठीक है। एंडोडर्म से क्या-क्या बनेगा डियर और मीजोडर्म से क्या-क्या बनता है, तो समझिएगा एंडोडर्म से बनता है डियर एपिथेलियल, एपिथेलियम of GI, GI tract, GI tract की एपिथेलियम जो है वो किससे बनती है डियर? एंडोथीलियम से बनती है। उसके बाद का जो होगा डियर, बाद का जो होगा connective tissue, connective, connective tissue and muscles, muscular layer, muscular layer जो होती है डियर जीआईटी की, वो किससे बनेगी डियर? मीजोडर्म से उसका फॉर्मेशन होगा, याद रखिएगा। इसके अलावा जो एक्सेसरी ऑर्गन्स होते हैं लाइक लीवर हो गया, गोल ब्लेडर हो गया, पैनक्रियाज हो गया, उनका फॉर्मेशन किससे होता है डियर? एंडोडर्म से ही होता है। तो यहाँ पे और क्या क्या हो जाएंगे dear? Liver, pancreas, gall bladder, इन सभी का फॉर्मेशन किससे होगा डियर? यस, एंडोडर्म से ही होगा। इसका मतलब GI ट्रैक्ट जो होती है, लाइक अपन बात करें माउथ से लेकर के एनस तक की जो ट्रैक्ट होती है अपने पास, जिसमें अपने पास इसोफेगस भी आएगा, स्टमक भी आएगा, small intestine, large intestine, rectum, anus, यहां तक पूरी जो GI ट्रैक्ट है उसकी यस एपिथेलियम लेयर जो है वो किससे बनती है डियर? एंडोडर्म से बनती है। और बाकी की जो लेयर हो जाएगी लाइक सब म्यूकोजा लेयर हो जाएगी, मस्कुलरिस लेयर हो जाएगी, एडवेंटिसिया हो जाएगी, आज ही के लेक्चर में अपन पढ़ेंगे Histology, तो वो सभी किससे बनती है डियर? मीजोडर्म से उनका फॉर्मेशन होता है। समझ में आया? तो यहाँ पे याद रखने लायक क्या बात है, थर्ड वीक जो है जीआईटी का फॉर्मेशन स्टार्ट हो जाता है। किससे होता है डियर? योक सैक के फोल्ड से होता है, जो कि एंडोडर्म और मेसोडर्म से बनता है। अब बात करेंगे डियर योक सैक से जब ये दो फोल्ड बन रहे होते हैं थर्ड वीक पे, तो यहाँ पे एक गट ट्यूब बनती है। क्या बनती है डियर? गट ट्यूब का फॉर्मेशन होता है, जिसको तीन पार्ट में डिवाइड करते हैं, fore gut, mid gut and hind gut के नाम से इन्हें जाना जाता है। तो देखिएगा डियर, तो जब एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट होता है तो अपन लिखेंगे at third week. Third week पे जब एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट स्टार्ट हो रहा होता है तो बात करते हैं अपन, जैसे ये हो गया यॉक सैक, ठीक है, तो ये हो फीटल का जो फोल्ड बनना स्टार्ट हुआ है, ये फीटल का फोल्ड बनना स्टार्ट हुआ है, और ये बीच का पार्ट हो गया डियर यॉक सैक, बीच का पार्ट क्या हो गया? यॉक सैक हो गया, ये फीटल का पार्ट बनना स्टार्ट हुआ है, ठीक है। अब बात करें योक सैक, थर्ड वीक में क्या होगा, ये योक सैक जो है, योक सैक खुल करके फोल्ड बनाएगा और वो फोल्ड एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर बनाएगा। क्या बनाएगा डियर? एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर बनाएगा, जिसकी आगे वाले पार्ट को अपन बोलेंगे फोरगट। आगे वाले पार्ट को क्या बोलेंगे डियर? फोर गट बोलेंगे। बीच वाले पार्ट को अपन बोलेंगे डियर मिड गट, मिड गट, और लास्ट वाले पार्ट को बोलेंगे डियर हाइंड गट। हाइंड का मतलब पीछे वाली गट, ठीक है। और इन्हीं से पूरा जीआई सिस्टम बनता है। अब फोर गट से क्या बनेगा, मिड गट से क्या बनेगा, हाइंड गट से बनेगा क्या बनेगा, वो सब चीजें अपन समझने वाले हैं। समझिएगा, योक सैक, योक सैक का फोल्ड बना और फोल्ड बन करके फीटस के अंदर एक ट्यूब बनी, ठीक है, ट्यूब बनी, लाइक अपन ने नर्वस सिस्टम में न्यूरल ट्यूब पड़ी थी, उसी तरीके से गट ट्यूब बनती है। यहाँ पे कौन सी ट्यूब बनेगी डियर? गट ट्यूब का फॉर्मेशन होता है। किससे होगा? योक सैक से। तो योक सैक के फोल्ड बनेंगे और फोल्ड कौन सी लेयर के बन रहे हैं यहाँ पे डियर? मीजोडर्म एंड एंडोडर्म के। इन्हीं फोल्ड से आगे वाले हिस्से को फोरगट बोलेंगे, बीच वाले को मिड गट और लास्ट वाले को हाइंड गट कहेंगे। अब कौन से गट से क्या ऑर्गन बनेंगे वो अपन समझ लेते हैं, ठीक है डियर। तो देखिएगा डियर, मैं बताऊं फोरगट की बात करें, फोरगट से कौन-कौन से ऑर्गन बनते हैं, तो याद रखिएगा सबसे पहले फेरिंग्स, फेरिंग्स हो गया, इसके बाद में डियर ईसोफेगस, ईसोफेगस हो गया, इसके बाद में स्टमक, स्टमक हो गया, इसके बाद में डियर डिओडिनम, डिओ, डिओडिनम, डिओडिनम का कुछ पार्ट जो है इससे बनता है। इसके अलावा डियर फोरगट से ही बनता है लीवर, इसी से बनता है पेनक्रियाज, इसी से बनता है गोल ब्लेडर, गोल ब्लेडर, ये तीनों ऑर्गन भी इसी से फॉर्मेशन होगा, ठीक है। सेकंड जो गट होगी डियर, सेकंड पार्ट होगा गट का, that is mid gut, mid gut. Mid gut से किस किस का फॉर्मेशन होता है, तो देखिए मेजर फॉर्मेशन तो किससे हुआ, फोरगट से हुआ। मिड गट से फॉर्मेशन होगा dear small intestine, small intestine का। स्मॉल इंटेस्टाइन जैसे कि बात करें तो यहाँ पे आ जाएगा अपने पास में जो है डिओडिनम। तो डिओडिनम देखिए डियर, डिओडिनम आधी डिओडिनम, आगे की डिओडिनम तो फोरगट से बनेगी, बाकी पीछे की डिओडिनम है वो किससे बनेगी डियर, मिड गट से बनेगी। तो डिओडिनम हो गया, जेजुनम हो गया एंड इलियम हो गया। ये किससे बनते हैं बच्चों, मिड गट से बन रहे हैं। इसके अलावा डियर मिड गट से ही बनेगा सीकम। इसके अलावा, अ, जो अपना transverse colon, uh, sorry ascending colon, ascending colon and two third transverse, transverse colon, two third transverse colon. तो स्मॉल इंटेस्टाइन के तो ये तीनों पार्ट हो गए, यस और नो, तो ये तीनों पार्ट स्मॉल इंटेस्टाइन के हो गए। इसके अलावा डियर सीकम, असेंडिंग कोलन और two third of transverse colon, ये भी किससे बनते हैं डियर, मिड गट से ही इनका फॉर्मेशन होता है, ठीक है। और थर्ड गट हो जाएगी dear, this is yes that is hind hind gut, hind gut. Hind gut से जो फॉर्मेशन होता है दैट इज, देखो two third of transverse colon के आगे का वन थर्ड जो बच गया, एक तिहाई बच गया, तो वन थर्ड ट्रांसवर्स कोलन। इसके अलावा डियर अब ट्रांसवर्स के बाद में क्या आएगा, नीचे की तरफ डिसेंडिंग कोलन, डिसेंडिंग कोलन। देखिए कोलन के तीन पार्ट होते हैं, ये तो हो गया अपना असेंडिंग कोलन, ठीक है, ये हो गया ट्रांसवर्स कोलन 45 सेंटीमीटर, 25 सेंटीमीटर, फिर ये 25 सेंटीमीटर का होता है लगभग डिसेंडिंग कोलन, फिर ये होता है डियर सिग्मोइड कोलन, और फिर लास्ट में होगा रेक्टम और लास्ट में होगा एनस। तो इस तरीके से कोलन को अपन, और यहाँ पे होता है डियर सीकम, जहां से स्मॉल इंटेस्टाइन, स्मॉल इंटेस्टाइन जो है जुड़ती है, ठीक है डियर, स्मॉल इंटेस्टाइन जुड़ती है, यहीं से एक अपेंडिक्स भी होता है। आगे पढ़ेंगे अपन ये स्ट्रक्चर्स, चलिएगा बात करेंगे आगे अपन। तो डिसेंडिंग कोलन हो गया डियर, इसके अलावा सिग्मोइड कोलन, सिग्मोइड कोलन, इसके अलावा बच्चों रेक्टम, रेक्टम का फॉर्मेशन भी इसी से होता है, and upper anus, upper anus का भी फॉर्मेशन किससे होता है, हाइंड गट से ही होता है, ठीक है। तो एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट में क्या-क्या पॉइंट याद रखने वाले हैं? सबसे पहला पॉइंट, यस, क्या-क्या पॉइंट ध्यान रखना है आपको? सबसे पहला पॉइंट, थर्ड वीक पे एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। रेंज वाइज बात करें तो थ्री टू फाइव वीक पे होता है, ठीक है। नेक्स्ट बात करें फ्रॉम योक सैक इसका फॉर्मेशन होता है, दो फोल्ड होते हैं, एंडोडर्म और मीजोडर्म। एंडोडर्म सबसे अंदर वाली फोल्ड, फिर उसके बाद में मीजोडर्म, और सबसे बाहर वाला फोल्ड होता है डियर कौन सा, एक्टोडर्म, जिससे नर्वस सिस्टम वगैरह बनते हैं, ठीक है। तो एंडोडर्म जो होती है इससे अपने विसरल ऑर्गन्स बनते हैं। तो अपन देख रहे हैं यहाँ पे एपिथेलियम ऑफ GI tract और लीवर, पैनक्रियाज, गॉल ब्लेडर, ये सभी किससे बनते हैं, एंडोडर्म से। और बचा हुआ पार्ट जो है अपनी पूरी GI tract का एपिथेलियम टिश्यू को छोड़ करके connective tissue, muscles of GI, muscles जो अपनी, अ, एलिमेंट्री कैनाल की मसल्स जो होती है ना, आगे अपन पढ़ेंगे, वो सभी किससे बनते हैं, मेसोडर्म से बनती है। इसके अलावा योक सैक से यहाँ पे एक ट्यूब बनी जिसे अपन बोलेंगे गट ट्यूब, जिसके तीन part, foregut, midgut and hindgut. Foregut से ज्यादातर पार्ट बनते हैं बच्चों, फेरिंग्स, ईसोफेगस, स्टमक, डिओडिनम, इसके अलावा लीवर, पैनक्रियाज और गॉल ब्लैडर, ये सभी किससे बनेंगे, फोरगट से बनेंगे। मिड गट से बनेंगे स्मॉल इंटेस्टाइन। तो स्मॉल इंटेस्टाइन में देखा था अपने ड्यूओडिनम यहां भी बन रहा है और यहां पर भी, तो ड्यूओडिनम का आधा पार्ट तो फोरगट से और आधा पार्ट किससे, मिड गट से बनता है। फिर जेजुनम और इलियम, फिर लार्ज इंटेस्टाइन का सीकम, असेंडिंग कोलन और two third of transverse colon बनती है। इसके अलावा डियर हाइंड गट से अपना बचा हुआ one third transverse colon, descending colon, sigmoid colon और रेक्टम और dear upper part of anus का फॉर्मेशन किससे होता है, हाइंड गट से होता है। अब एक अच्छा सा डायग्राम आपको दिखाता हूं, आप समझ जाएंगे। इस डायग्राम में देखिए डियर, तो इस डायग्राम के अंदर बात करें अपन, तो इस डायग्राम में योक सैक से जो फॉर्मेशन हो रहा है ये होगी अपनी कौन सी ट्यूब डियर, जीआई ट्यूब होगी, जिसे गट ट्यूब भी कहा जाता है या प्रिमिटिव गट ट्यूब भी कहते हैं। तो जिसमें येलो पार्ट में दिखा रहा है, इतना इतना पार्ट कहलाएगा फोर गट। फिर उसके बाद में पिंक में दिखा रहा है that is mid mid gut, और ये जो ब्लू में दिख रहा है दैट इज हाइंड गट। तो ये वाला पार्ट हो गया अपना एनएस से रिलेटेड हो गया, ठीक है। तो अ, अपना फोर गट का जो पार्ट हो गया डियर, तो यहाँ पे फोर गट में क्या क्या बनेंगे, यहाँ पे फोर गट में आपकी फेरिंग्स बनेगी, फेरिंग्स के बाद में डियर ईसोफेगस बनेगी, स्टमक बनेगी, ठीक है। और डिओडिनम का भी देखो थोड़ा पार्ट बन रहा है, ये सुनो। इसके अलावा लीवर बनेगा, गॉल ब्लेडर बनेगा और पेनक्रियाज भी इसी से बनता है। हाइंड गट, मिड गट से जो डियर आधा डिओडिनम हो गया, फिर जेजुनम हो गया, फिर इलियम हो गया, फिर हाइंड गट से बाकी का जो बचा हुआ पार्ट है वो हाइंड गट से बनता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, तो याद रखिएगा कौन सी गट से कौन सा पार्ट बनता है, क्वेश्चन आ सकता है। चलिएगा नेक्स्ट बात करते हैं dear, yes parts of GI system. तो जीआई सिस्टम को कितने पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, वैसे तो अपन इसको डिटेल से पढ़ेंगे, अभी जस्ट ब्रीफ आउट करते हैं। दैट इज दो पार्ट में करते हैं डियर। तो पहला तो हो गया अपना कौन सा ऑर्गन डियर, जीआई ऑर्गन, यानी प्राइमरी ऑर्गन भी बोल सकते हैं, और दूसरा हो गया डियर एक्सेसरी, एक्सेसरी ऑर्गन। पहला हो गया बच्चों primary GI organ, primary, primary GI organ, और दूसरा हो गया डियर एक्सेसरी ऑर्गन। तो प्राइमरी ऑर्गन में क्या क्या आ जाएँगे डियर, प्राइमरी ऑर्गन के अंदर माउथ से स्टार्ट होगा पूरा जीआई सिस्टम, तो माउथ से लेकर के स्टार्ट होगा, तो माउथ होगा, ईसोफेगस होगा, सॉरी फेरिंग्स होगा पहले, फेरिंग्स, और फेरिंग्स तीन होती है, पढ़ेंगे अपन एक डिटेल से। वैसे तो रेस्पिरेटरी सिस्टम में फेरिंग्स पढ़ा चुका हूं आपको, कौन कौन सी हो जाएगी डियर, ओरोफेरिंग्स, नेजोफेरिंग्स एंड लेरिंगोफेरिंग्स हो गया, लेकिन यहाँ पे ओरोफेरिंग्स पढ़ने वाले हैं अपन, ठीक है। देन आफ्टर बात करेंगे, आ जाएगा अपना ईसोफ, ईसोफेगस, स्टमक, इसके अलावा स्मॉल इंटेस्टाइन। स्मॉल इंटेस्टाइन के तीन पार्ट बच्चों कौन कौन से, यस डिओडिनम, जेजुनम और ileum, D J I, duodenum, jejunum और इलियम। उसके अलावा dear large intestine, large intestine, large intestine में क्या क्या आएगा डियर, सीकम आएगा, अपेंडिक्स आएगा और कोलन आएगी, एनस आएगा, रेक्टम आएगा, ठीक है। तो ये सभी क्या हो गए डियर, लार्ज इंटेस्टाइन के पार्ट हो गए, इनको अपन डिस्कस करेंगे आगे। एक्सेसरी ऑर्गन कौन कौन से हो जाएंगे डियर, तो एक्सेसरी ऑर्गन्स हो जाएंगे डियर जो कि सहायता करते हैं डाइजेशन में। तो आपके टीथ हो गए, ये सुनो टंग हो गई, तो टीथ एंड टंग। इसके अलावा डियर डाइजेशन में हेल्प करते हैं सलाइवा आपका, तो salivary gland, salivary gland, salivary gland detail से पढ़ेंगे अपन, कौन कौन सी पाई जाती है, कौन सी ग्लैंड सबसे ज्यादा सलाइवा सिक्रीशन करती है, वो सब पढ़ेंगे। इसके अलावा डियर सलाइवरी ग्लैंड के अलावा हो गया पेनक्रियाज, लीवर, लीवर को किचन ऑफ द बॉडी के नाम से भी जाना जाता है, पढ़ेंगे अपन आगे। और इसके अलावा dear gall bladder, these all are accessory organ of GI system. तो ये एक्सेसरी सहायक ऑर्गन हो गए और ये क्या हो गए dear, main organ, primary organ हो गए जीआई सिस्टम के। तो ये अपन पढ़ने वाले हैं। तो जिसके अंदर अपन देख रहे हैं एक्सेसरी ऑर्गन में आपकी ये सलिवरी ग्लैंड्स हो गई, फिर ये आपका पूरा जो है ये वाला पार्ट हो गया ईसोफेगस, देन आफ्टर स्टमक, फिर ये स्मॉल इंटेस्टाइन हो गया, ठीक है, फिर आपका ये वाला पार्ट हो गया सीकम, ये हो गया अपेंडिक्स, ठीक है डियर, फिर ये पूरा आपका ट्रांसवर्स सॉरी असेंडिंग कोलन, फिर ये ट्रांसवर्स कोलन, फिर ये डिसेंडिंग कोलन, फिर उसके बाद में ये सिग्मोइड कोलन और लास्ट में डायलेटेड पार्ट क्या हो गया रेक्टम, और लास्ट में हो गया एनस। तो इस तरीके से पूरा एक्सेसरी ऑर्गन में आपकी सलिवरी ग्लैंड हो गई, टिथ हो गई, पेनक्रियाज हो गया, गोल ब्लेडर हो गया और लीवर हो गया। These are accessory organs. Yes और नो डियर? चलेगा। तो ये अपन पढ़ने वाले हैं, बट उससे पहले अपन पढ़ेंगे Histology, ठीक है डियर। Histology का मतलब टिश्यू लेवल की बात करेंगे। तो यस डियर, नेक्स्ट पढ़ते हैं अपन जीआई ट्रैक्ट की लेयर्स या फिर Histology. Histology का मतलब क्या होता है dear? Study of the tissue, ठीक है। तो जो जीआई ट्रैक्ट होती है उसमें कौन-कौन सी लेयर्स प्रेजेंट होती है वो ही अपन यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। तो जीआई ट्रैक्ट को अगर बीच में से काट के देखा जाए कहीं से भी, तो कौन-कौन सी लेयर मिलेगी अंदर से बाहर की तरफ, वो ही कहलाता है डियर जीआई ट्रैक्ट की लेयर या फिर Histology, ठीक है। तो मैं बात करूं जैसे जीआई ट्रैक्ट को अगर काटा जाए तो जीआई ट्रैक्ट अंदर से क्या होती है डियर, फोल्डेड होती है, फिर लेयर्स पाई जाती है, मल्टीपल लेयर्स यहाँ पे प्रेजेंट होती है। टोटल चार लेयर यहाँ पे प्रेजेंट होगी जीआई ट्रैक्ट के अंदर। अब वो कौन-कौन सी लेयर है डियर? दीज आर, सबसे अंदर से बाहर की तरफ बात करेंगे डियर, इनर टू आउटर की बात करेंगे तो इनर लेयर, इनर लेयर कहलाती है डियर म्यूकोजा, म्यूकोजा, ठीक है। फिर म्यूकोजा के जस्ट अंदर की तरफ सेकेंड लेयर होगी, that is sub mucosa, sub mucosa. Sub mucosa के बाद में लेयर होगी डियर मसल लेयर, जिसे मस्कुलरिस प्रोप्रिया कहेंगे। क्या कहेंगे dear? Muscularis propria, muscularis propria कहा जाएगा। और सबसे आउटर लेयर, यस आउटर, सबसे आउटर मोस्ट, सबसे बाहर की तरफ जो लेयर होगी जीआई ट्रैक्ट के अंदर, दैट इज एडवेंटिसिया, एडवेंटिसिया और सिरोसा लेयर, एडवेंटिसिया और सिरोसा लेयर उसे कहा जाएगा। यस और नो? तो चार लेयर यहाँ पे प्रेजेंट होती है, म्यूकोजा, सब म्यूकोजा, मस्कुलरिस प्रोप्रिया और एडवेंटिसिया। अब बात करेंगे म्यूकोजा लेयर जो है सबसे अंदर की लेयर होती है, तो म्यूकोजा लेयर में क्या होगी डियर? एपिथेलियम भी होगी, ग्लैंड सेल्स भी होगी। तो म्यूकोजा में तीन लेयर होती है डियर। फर्स्ट होगी डियर एपिथेलियम, एपिथेलियम, और विद ग्लैंड्स तो प्लस ग्लैंड्स। और ग्लैंड्स यहाँ पे कौन सी होगी डियर? यहाँ पे ग्लैंड्स होगी गोबलेट सेल, जो कि म्यूकस का प्रोडक्शन करती है। कौन सी सेल? Goblet cell. दूसरी बात करते हैं डियर, सेकेंड लेयर होगी इसकी, that is lamina propria, lamina propria, ठीक है डियर। लेमिना प्रोप्रिया के अंदर आपकी लिखेंगे अपन आगे ब्लड वेसल्स वगैरह प्रेजेंट होती है, ठीक है, lymph vessels and blood vessels present होती है। और थर्ड होगी dear muscularis, muscularis mucosa, muscularis mucosa, third layer होगी मस्कुलरिस म्यूकोजा। इसके जस्ट बाद देखो सबसे अंदर होगी एपिथेलियम, फिर होगी लेमिना प्रोप्रिया, फिर होगी मस्कुलरिस म्यूकोजा, फिर आएगा आपका सब म्यूकोजा। सब म्यूकोजा कैसा है डियर? तो ये लूज कनेक्टिव टिश्यू है, लूज कनेक्टिव टिश्यू होता है जिसके अंदर क्या होगा dear? Large blood, blood vessel, blood and lymph vessels, blood and lymph vessels present होती है, प्लस नर्व सप्लाई, नर्व्स भी इसी के अंदर प्रेजेंट होती है। किसमें डियर? सब म्यूकोजा में। मस्कुलरिस प्रोप्रिया में डियर मसल्स लेयर पाई जाती है। लाइक बात करें, yes, longitudinal, longitudinal muscle plus circular muscle, circular muscle. जबकि स्टमक में एक और मसल पाई जाती है। पूरे GI ट्रैक्ट में दो ही मसल्स पाई जाती है, लॉन्गिट्यूडिनल और सर्कुलर मसल। लॉन्गिट्यूडिनल मतलब खड़ी मसल्स और सर्कुलर मतलब राउंडेड मसल्स। लाइक ये GI ट्रैक्ट मान लीजिए, तो इसमें जो सर्कुलर मसल्स होगी और एक लॉन्गिट्यूडिनल जो सीधी मसल्स होगी, ठीक है। लेकिन स्टमक एक ऐसा ऑर्गन है GI ट्रैक्ट का जिसमें तीन मसल लेयर पाई जाती है। तो तीसरी मसल लेयर का कहाँ कौन सी होगी dear? That is oblique, oblique muscle. ये ओनली किसमें मिलेगी dear? Only stomach, only stomach. Stomach में तीन जो है लेयर्स प्रेजेंट होती है, बाकी पूरे GI ट्रैक्ट में केवल दो लेयर्स पाई जाएगी मसल्स की, लॉन्गिट्यूडिनल और सर्कुलर मसल्स। सबसे लास्ट में हो गया डियर सिरोसा लेयर जो कि कवरिंग होगी, that is outer most covering, outer most covering of GI tract. GI tract की, पूरे GI ट्रैक्ट की आउटर मोस्ट कवरिंग को क्या कहेंगे डियर? एडवेंटिसिया और सिरोसा लेयर कहेंगे। सबसे अंदर वाली लेयर म्यूकोसा जिसकी तीन लेयर होती है, उसमें भी सबसे अंदर एपिथेलियम टिश्यू पाया जाएगा। अब कौन सी एपिथेलियम मिलती है वो आगे पढ़ेंगे, ठीक है। लेमिना प्रोप्रिया मिलेगी, मस्कुलरिस म्यूकोजा मिलेगी, लूज कनेक्टिव टिश्यू मिलेगा, लिम्फ वेसल्स और नर्व्स किसमें प्रेजेंट होगी डियर? सब म्यूकोजा लेयर के अंदर प्रेजेंट होगी। ऐसे मस्कुलरिस प्रोप्रिया है, इसमें दो मसल्स लेयर पाई जाती है, लेकिन स्टमक ऐसा ऑर्गन है जिसके अंदर तीन मसल्स लेयर पाई जाती है, ओब्लिक मसल भी पाई जाती है और आउटर मोस्ट लेयर को एडवेंटिसिया सिरोसा अपन कहेंगे, ठीक है।
यहाँ तक तो ये बेसिक हो गया। अब क्वेश्चन कहाँ से बनते हैं वो अपन निकाल करके पॉइंट लाते हैं डियर। चलेगा, बात करेंगे, यहाँ तक कोई क्वेश्चन नहीं बनता है, बट ये पता होगा तब आप क्वेश्चन सोल्व कर पाएँगे कौन सी लेयर कहाँ प्रेजेंट होती है। तो अब देखिए क्वेश्चन किस तरीके से बनते हैं वो चीज अपन सीखेंगे। चलेगा, तो ये तो अपन ने जो सीखा है उसी को अपन दिखा रहे हैं। ये अपन ने एक कट लिया है, कट के अंदर देखो सबसे अंदर जो लेयर हो गई ये कौन सी लेयर दिखाई दे रही है, एपिथेलियम, ठीक है। उसके बाद में सेकंड लेयर हो जाएगी डियर कौन सी, लेमिना प्रोप्रिया, एपिथेलियम होगी, लेमिना प्रोप्रिया हो गया, और तीसरी मस्कुलरिस म्यूकोजा जो ये आपको दिखाई दे रही है, और इन तीनों को एक साथ बोलेंगे म्यूकोजा लेयर। दूसरी होगी सब म्यूकोजा। सब म्यूकोजा में पहला question point, yes first question point, sub mucosa के अंदर क्या पाया जाता है डियर, यस सब म्यूकोजा के अंदर क्या प्रेजेंट होता है, yes sorry yes large blood vessels, lymph vessels and nerves पाई जाती है। Large but small blood vessels and lymph किसमें मिलेगी, लेमिना प्रोप्रिया में मिलेगी, आगे लिखेंगे अपन, ठीक है। सेकंड बात करेंगे डियर, ये हो गया अपना कौन सा म्यूकोजा, म्यूकोजा के बाद में सब म्यूकोजा, सब म्यूकोजा के बाद में देखो ये सर्कुलर मसल्स दिख रही है, ऐसे ही क्या होगी लॉन्गिट्यूडनल मसल्स भी वहाँ पे प्रेजेंट होगी। तो muscularis mucosa, sorry muscularis propria भी इसे अपन कहते हैं डियर, ठीक है। तो इस तरीके समझिएगा। देन नेक्स्ट बात करते हैं बच्चों, इसी को अपन इनर टू बाहर देखें तो ये हो गया इतना इतना लेयर है म्यूकोजा, फिर ये सब म्यूकोजा, और ये होगी मस्कुलरिस, और चौथी लेयर होगी डियर एडवेंटिसिया। म्यूकोजा में तीन epithelium, lamina propria, muscularis mucosa, ये सुनो, फिर सब म्यूकोजा, फिर मस्कुलरिस प्रोप्रिया और फिर adventitia. Very very important point, ठीक है बच्चों। अब दो तीन पॉइंट देखो समझना है अपन को, वो समझना क्या है, यस देखो ये वाला जो पार्ट है अपने पास, इस पार्ट से अपन समझेंगे। सबसे पहले बात करते हैं लेमिना प्रोप्रिया। सबसे पहले किसकी बात करते हैं डियर, लेमिना प्रोप्रिया। तो लेमिना प्रोप्रिया के अंदर dear blood and lymph vessels present होती है, प्रेजेंट होती है। पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन लेमिना प्रोप्रिया का, दूसरा क्वेश्चन लेमिना प्रोप्रिया का, इलियम की लेमिना प्रोप्रिया में लिम्फ नोड्यूल्स पाए जाते हैं जिन्हें अपन पेयर्स पैचेज कहते हैं। यस डियर, तो याद रखिएगा इलियम, इलियम तो अपना इलियम कौन सा पार्ट हो गया डियर, ड्यूओडिनम, जेजुनम और इलियम, स्मॉल इंटेस्टाइन का लास्ट पार्ट। तो इलियम की लेमिना प्रोप्रिया के अंदर क्या प्रेजेंट होगा dear, Peyer's patches, Peyer's patches पाए जाते हैं। वैसे तो लिम्फेटिक सिस्टम मैंने पढ़ा दिया आपको ब्लड के साथ में, वहाँ पे पेयर्स पैचेज मैं समझा चुका हूँ, फिर भी यहाँ पे फिर से डायग्राम दिखाऊँगा, फिर से समझाऊँगा, आगे डायग्राम दिखाने वाले हैं, अभी तो जस्ट क्वेश्चन पॉइंट निकाल रहे हैं। दूसरा पॉइंट ध्यान रखिएगा डियर, नेक्स्ट बात करें सब म्यूकोजा। सब म्यूकोजा में भी दो पॉइंट याद रखिएगा, दीज आर फर्स्ट पॉइंट जो है सब म्यूकोजा का, वो क्या है dear, large Blood plus lymph vessel, lymph vessel इसी में प्रेजेंट होती है, प्लस नर्व सप्लाई भी इसी में होती है डियर। इसके अलावा डियर सब म्यूकोजा के अंदर एक प्लेक्सस पाया जाता है जिसे नर्व प्लेक्सस भी कहते हैं, और वो नर्व प्लेक्सस का नाम होता है डियर मीजनर्स, मीजनर्स प्लेक्सस। कौन सा प्लेक्सस होता है डियर? मीजनर्स प्लेक्सस। अभी देखेंगे समझेंगे, बस क्वेश्चन पॉइंट निकाल रहा हूं यहाँ पे, ठीक है। दूसरा डियर मस्कुलरिस प्रोप्रिया में दो लेयर पाई जाती है, लॉन्गिट्यूडनल और एक सर्कुलर लेयर। स्टमक में तीन पाई जाती है, बाकी सभी में दो पाई जाती है। तो उन दोनों के बीच में यहाँ पे एक पॉइंट प्रेजेंट होता है, that is known as Auerbach plexus, Auerbach's, Auerbach's plexus, Auerbach's plexus, जिन्हें हम लोग माइंट्रिक प्लेक्सस के नाम से भी जानते हैं, माइंट्रिक प्लेक्सस के नाम से भी जानते हैं। अब ये क्या है समझेंगे। देखो डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है। पहला क्वेश्चन पॉइंट तो ये पूछा जाता है कि जीआई ट्रैक्ट की अंदर ब्लड और लिम्फ वेसल्स कहां प्रेजेंट होती है, तो सीधा सा आंसर क्या देना आपको, लेमिना प्रोप्रिया में प्रेजेंट होती है। बट स्पेसिफिक पूछे large blood vessels, lymph vessels and nerve supply किसमें प्रेजेंट होती है, तो उसका आंसर क्या दोगे, सब म्यूकोजा में प्रेजेंट होती है। ये क्वेश्चन है, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन डियर, पेयर्स पैचेज, ये क्वेश्चन पूछा हुआ भी है, पेयर्स पैचेज जीआई ट्रैक्ट की किस लेयर में पाए जाते हैं, तो कौन सी लेयर में मिलेंगे डियर? यस, सब सॉरी लेमिना प्रोप्रिया के अंदर ही मिलेंगे। कौन सी लेयर में मिलेंगे? लेमिना प्रोप्रिया के अंदर ही मिलेंगे। और लेमिना प्रोप्रिया भी कहाँ की? केवल इलियम की, ठीक है। लेमिना प्रोप्रिया पूरी जीआई ट्रैक्ट में होगी, लेकिन केवल इलियम की लेमिना प्रोप्रिया में क्या मिलेंगे? पेयर पैचेज मिलते हैं। Next point dear, Meissner's and Auerbach plexus कहाँ पाए जाते हैं, तो इनको अपन ब्रेन ऑफ गट के नाम से भी जानते हैं। तो मीजनर प्लेक्सस है वो मिलेंगे आपको सब म्यूकोजा में, और ओरबैक प्लेक्सस जिन्हें माइंट्रिक प्लेक्सस भी कहते हैं वो मिलेंगे आपको मस्कुलरिस प्रोप्रिया के अंदर, ठीक है। तो ये कुछ क्वेश्चंस थे जो कि एग्जाम्स के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है, पूछे जाते हैं, जिसमें से एक क्वेश्चन ये ऑलरेडी पूछा जा चुका है, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं, समराइज करते हैं इस पॉइंट को। फर्स्ट बात करते हैं डियर म्यूकोजा। तो म्यूकोजा की लेयर पाई जाती है डियर तीन, म्यूकोजा की लेयर पाई जाती है तीन। First one is epithelium, epithelium. और जीआई ट्रैक्ट में मोस्ट कॉमनली जो एपिथेलियम मिलती है वो मिलती है dear simple, simple columnar Epithelium most common. आगे और पढ़ाऊंगा कौन कौन सी पाई जाती है, जिसका मतलब होता है सिंगल लेयर ऑफ लंबी सेल्स, लंबी सेल्स की सिंगल लेयर है वो प्रेजेंट होती है बच्चों, ठीक है। इसे सिंपल कोलुमनार लेयर कहा जाता है। तो सिंपल कोलुमनार एपिथेलियम पाई जाती है plus goblet cells with goblet, goblet cell. Goblet cell किसका प्रोडक्शन करेगी डियर? म्यूकस का प्रोडक्शन करती है, म्यूकस प्रोड्यूसिंग ग्लैंड जो है होती है डियर, ठीक है। अब ये कहां सबसे ज्यादा पाई जाती है वो भी देखेंगे अपन। इलियम में सबसे ज्यादा गोबलेट सेल पाई जाती है, लिखाएंगे आगे। दूसरा जो लेयर है that is lamina, lamina propria. Lamina propria के अंदर क्या मिलेगा dear? Blood and lymph vessel, lymph vessel present होती है। First point. Second point, Peyer's patches present होते हैं, पैचेज प्रेजेंट होते हैं इन इलियम ओनली, केवल किसमें dear? Ileum. Very important question, ठीक है। और तीसरी हो जाएगी डियर कौन सी? Muscularis, muscularis mucosa, muscularis mucosa. तो मस्कुलरिस म्यूकोजा में मसल्स पाई जाएगी जो भी दो प्रकार की होती है, वो कौन कौन सी होती है dear? Longitudinal plus circular, circular muscles. तो मसल लेयर देखो पूरे GI tract में दो जगह पाई जाती है बच्चों, एक तो मस्कुलरिस म्यूकोजा में और दूसरा मस्कुलरिस प्रोप्रिया। नाम में समझना, मस्कुलरिस म्यूकोजा म्यूकोजा की लेयर है, ठीक है, जबकि मस्कुलरिस प्रोप्रिया एक अलग सेपरेट लेयर है, जहां पे ये, ये अगेन बात करते हैं अपन ने जो लिखा है that is muscularis propria में लॉन्गिट्यूडिनल और सर्कुलर मसल्स पाई जाती है, जबकि इसमें भी दो लेयर पाई जाती है, लॉन्गिट्यूडिनल और सर्कुलर लेयर प्रेजेंट होगी, ठीक है डियर, याद रखिएगा। नेक्स्ट बात करते हैं एपिथेलियम के बारे में। अपन ने बताया GI tract की मोस्ट कॉमन एपिथेलियम कौन सी है? सिंपल कोलुमनार एपिथेलियम होती है, इसे GI tract एपिथेलियम के नाम से भी जानते हैं। दूसरा, ब्लड एंड लिम्फ वेसल्स कहाँ होती है? लेमिना प्रोप्रिया में। पेयर्स पैचेस कहाँ पाए जाते हैं? इलियम के अंदर प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। इलियम की म्यूकोजा लेयर की लेमिना प्रोप्रिया में पाए जाते हैं पेयर्स पैचेस। देन बात करते हैं डियर सेकंड सब म्यूकोजा, तो सब म्यूकोजा सेकंड लेयर हो गई और इसमें dear large, large blood plus lymph vessels, lymph vessel present होती है।
इसके अलावा डियर नर्व्स, नर्व्स सब प्रेजेंट होती है। इसके अलावा डियर सब म्यूकोजा में एक प्लेक्सस पाया जाता है जिसे बोलते हैं मीजनर्स, मीजनर्स प्लेक्सस, ये प्रेजेंट होता है, मीजनर्स प्लेक्सस प्रेजेंट होता है सब म्यूकोजा के अंदर ही, ठीक है। और सब म्यूकोजा है वो किससे बनती है डियर? लूज कनेक्टिव टिश्यू से बनती है। किससे बनती है? लूज कनेक्टिव टिश्यू से बनती है। और एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट मैंने बताया था, तो अपनी जो अंदर वाली लेयर थी, कौन सी लेयर डियर? एपिथेलियम वाली लेयर है, ये किससे बनेगी? एंडोडर्म से। बाकी सभी लेयर किससे बनेगी? बाकी सभी लेयर किससे बनेगी डियर? मीजोडर्म से बनती है। That's it. तो नर्व्स प्रेजेंट होती है सब म्यूकोजा लेयर के अंदर। देन बात करते हैं dear third one is muscularis propria. तो मस्कुलरिस प्रोप्रिया में तीन लेयर पाई जाती है डियर, कौन कौन सी? लॉन्गिट्यूडिनल, लॉन्गिट्यूडिनल मसल, दूसरी डियर सर्कुलर, सर्कुलर मसल, और तीसरी डियर कौन सी? ऑब्लिक मसल, ऑब्लिक मसल। और ये ओनली किसमें मिलेगी dear? Only stomach, only stomach में प्रेजेंट होती है। कौन डियर? ऑब्लिक मसल्स। बाकी पूरे GI tract में दो ही मिलेगी। और इन दोनों के बीच में, yes dear, between longitudinal and circular muscle क्या प्रेजेंट होते हैं डियर? यस, बिटवीन इन दोनों के बीच में प्रेजेंट होते हैं, यस, ऑर्बेक्स, ऑर्बेक्स प्लेक्सस, जिसे माइंट्रिक प्लेक्सस भी, माइंट्रिक प्लेक्सस भी कहते हैं, इजंट it? याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। दैट्स इट। चलेगा, अब नेक्स्ट बात करेंगे डियर, नेक्स्ट है एंटरिक प्लेक्सस या ब्रेन ऑफ गट किसे कहा जाता है। तो वैसे तो मैं पढ़ा चुका हूं, जस्ट समराइज कर देते हैं फटाफट से। तो ब्रेन का गट, सॉरी गट का ब्रेन, गट, गट मतलब हो गया डियर इंटेस्टाइन, गट का मतलब होता है इंटेस्टाइन, इंटेस्टाइन, इंटेस्टाइन का ब्रेन किसे कहा जाता है? इंटेस्टाइन का ब्रेन किसे कहा जाता है? तो यहाँ पे दो प्लेक्सस मैंने पढ़ा है आपको, मीजनर प्लेक्सस और माइंट्रिक प्लेक्सस, जिसे ऑर्बेक प्लेक्सस कहते हैं। इन दोनों को अपन गट यानी इंटेस्टाइन का ब्रेन भी कह सकते हैं। तो एंट्रिक प्लेक्सस डियर दो पाए, पाए जाते हैं। First plexus is Meissner, Meissner's plexus, और दूसरा dear second one is Auerbach's, Auerbach's plexus, plexus, और इसे बोलते हैं डियर मायंट्रिक, मायंट्रिक प्लेक्सस। ठीक है बच्चों, ये क्वेश्चन बन सकते हैं, यहाँ से याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ा रहा हूं आप लोगों को। मीजनर्स प्लेक्सस जो प्रेजेंट होते हैं, प्रेजेंट, प्रेजेंट इन सब म्यूकोजा, म्यूकोजा लेयर, कहां पे प्रेजेंट होते हैं बच्चों? सब म्यूकोजा लेयर में मीजनर प्लेक्सस पाए जाते हैं। और ओरबेक प्लेक्सस जो प्रेजेंट होते हैं डियर, प्रेजेंट, प्रेजेंट इन कहां पे मिलेंगे डियर? मस्कुलरिस प्रोप्रिया में। कहां पे मिलेंगे डियर? मस्कुलरिस, मस्कुलरिस प्रोप्रिया, जिसे अपन मस्कुलरिस एक्सटर्ना के नाम से भी जानते हैं। एक तो इंटरना तो हो गई कहां पे? सब म्यूकोजा में, और ये हो गई डियर एक्सटर्ना। तो इसको अपन, यस, इसे अपन मस्कुलरिस, मस्कुलरिस एक्सटर्ना के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, इस वाले लेयर को तो दो प्लेक्सस अपने पास में प्रेजेंट हो गए dear, these are Meissner plexus and second one is Auerbach's plexus, जिसे माइंट्रिक प्लेक्सस कहते हैं। इन दोनों को एक साथ अपन एंट्रिक प्लेक्सस भी कहते हैं, यानी इंटेस्टाइन के प्लेक्सस भी कहते हैं, और ब्रेन ऑफ गट के नाम से भी जाना जाता है। प्लेक्सस का मतलब होता है डियर, प्लेक्सस का मतलब देखो इंटेस्टाइन के अंदर प्लेक्सस का मतलब होता है network of, network of nerves, network of nerves को अपन प्लेक्सस कहेंगे। तो दो प्लेक्सस पाए जाते हैं इंटेस्टाइन के अंदर, और ये दोनों एंटरिक नर्वस सिस्टम का भी पार्ट होते हैं, मीजनर प्लेक्सस एंड ऑरबैक्स या फिर myenteric plexus, very important. Next बात करते हैं बच्चों, दिस इज, uh, लोकेशन। तो लोकेशन में देखिए सबसे अंदर वाली लेयर होगी अपनी कौन सी, अंदर वाली कौन सी लेयर होगी डियर? यस, एपिथेलियम। एपिथेलियम के बाद में होगी लेमिना प्रोप्रिया, लेमिना प्रोप्रिया के बाद में यस, मस्कुलरिस लेयर होगी। तो जहां पे पाए जाते हैं वो कौन से हो जाएंगे डियर? मीजनर प्लेक्सस होंगे, जो कि सब म्यूकोजा में पाए जाते हैं। सब म्यूकोजा के बाद में मसल लेयर होगी, सर्कुलर मसल लेयर आपको दिखाई दे रही है, और यहाँ पे पाए जाते हैं डियर ऑरबैक्स प्लेक्सस। ठीक है, तो डायग्राम बनाने की ज्यादा विशेष जरूरत नहीं है, समझना इंपॉर्टेंट होता है। चलिए नेक्स्ट, और ऑरबैक्स प्लेक्सस को अपन क्या बोलते हैं डियर? माइंट्रिक प्लेक्सस के नाम से भी जाना जाता है। यस और नो? चलेगा नेक्स्ट डियर स्टडी करते हैं, दैट इज पेयर्स पैचेस। तो पेयर्स पैचेस पहली बात तो है क्या, तो they are, they are lymphatic, lymphatic nodule, तो ये लिम्फेटिक सिस्टम का पार्ट है। किसका पार्ट है डियर? लिम्फेटिक सिस्टम का पार्ट है। लिम्फेटिक सिस्टम पूरा डिटेल से अपन कहां पढ़ चुके हैं? ब्लड वाले चैप्टर में डिस्कस कर चुके हैं, हेमेटोलॉजी में डिस्कस कर चुके हैं। Then lymphatic nodule, they are lymphatic nodule जो कि पेयर्स पैचेज होते हैं। पेयर्स पैचेज लिम्फेटिक नोड्यूल का एग्जांपल है। एंड पेयर्स पैचेज कहां पाए जाते हैं डियर? तो they found, they found in mucosa, mucosa में पाए जाते हैं। और म्यूकोजा में भी कहां dear? Lamina propria, lamina propria. Mucosa की कौन सी लेयर डियर? तीन लेयर होती है जिसमें लेमिना प्रोप्रिया में प्रेजेंट होते हैं। तो दे फाउंड इन म्यूकोजा या lamina propria of ileum, of ileum. Very very important question. Ileum की लेमिना प्रोप्रिया जो कि म्यूकोजा में पाई जाती है उसका पार्ट होते हैं पेयर्स पैचेज। तो देखिए ये बात हो गई अपने इंटेस्टाइन, तो जिसमें डिओडिनम हो गया, लास्ट वाला पार्ट होता है इलियम। इलियम का ये टीएस, तो टीएस काटेंगे तो इलियम की इंटेस्टाइन में देखो अंदर वाला पार्ट तो हो गया ये एपिथेलियम टिश्यू, फिर ये इतना इतना पार्ट हो गया डियर म्यूकोजा लेयर, ठीक है, म्यूकोजा लेयर हो गया इतना इतना पार्ट म्यूकोजा लेयर। तो म्यूकोजा के अंदर लेमिना प्रोप्रिया के अंदर ये यहाँ पे जो नर्व प्लेक्सस पाए जाते हैं, these are known as Peyer's patches. ये आपको दिखाई दे रहे हैं यहाँ तक पूरे के पूरे नर्व प्लेक्सस प्रेजेंट होते हैं, these are known as Peyer's patches. याद रखिएगा, इमेज बेस्ड क्वेश्चन अगर पूछ लिया जाए कि इली, this is the diagram of ileum and identified the structure, ठीक है, दे दिया जाए कि एक डायग्राम दिया हुआ है और ये डायग्राम इलियम का टीएस है और यहाँ पे नोट करके ऐसे करके एरो बना के दे दे बस केवल, और क्वेश्चन मार्क दे दे और पूछ ले कि ये क्या है, क्या रिप्रेजेंट है, तो ये क्या है dear, these are Peyer's patches, important याद रखना। तो पेयर्स पैचेज क्या नर्व्स नहीं है, ये क्या है डियर, लिम्फेटिक नोड्यूल है, जबकि, जबकि यस एंट्रिक प्लेक्सस है वो नर्व्स होते हैं, ठीक है, मीजनर प्लेक्सस हो गए और दूसरा ऑरबैक प्लेक्सस है वो नर्व्स टिश्यू के पार्ट हो जाते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं epithelial layer of the GI tract. GI tract में कौन-कौन सी एपिथेलियम पाई जाती है? तो GI ट्रैक्ट में मेनली दो एपिथेलियम मिलती है डियर, तो दो एपिथेलियम मिलेगी GI ट्रैक्ट में। Epithelium layer of GI tract, GIT, GIT के एपिथेलियम, दो एपिथेलियम पाई जाती है dear. First one is yes stratified non keratinized, stratified, stratified squamous epithelium. और सेकेंड लेयर मिलेगी जो कि मोस्ट कॉमन लेयर होती है, जिसे जीआई एपिथेलियम के नाम से भी जानते हैं, that is known as simple columnar epithelium, simple columnar epithelium. तो दो तरीके की एपिथेलियम पाई जाती है dear, that is simple columnar and that is non keratinized stratified squamous epithelium. अब देखो नॉन केराटिनाइज्ड का मतलब हो गया ऐसी एपिथेलियम जिसमें केराटिन प्रोटीन नहीं पाई जाती है। स्ट्रेटिफाइड का मतलब हो गया एक से ज्यादा लेयर, स्क्वैमस का मतलब हो गया चपटी सेल एपिथेलियम। तो ऐसी लेयर जिसमें चपटी सेल पाई जाती है, कौन सी सेल मिलेगी डियर? चपटी सेल मिलेगी जिसे स्क्वैमस सेल कहते हैं। स्क्वैमस सेल का मतलब फ्लैट सेल। चपटी सेल्स की एक से ज्यादा लेयर वहां पे प्रेजेंट होगी। यस और नो डियर? एक से ज्यादा लेयर वहां पे प्रेजेंट होगी। इस तरीके के लेयर को अपन क्या बोलते हैं डियर? स्ट्रेटिफाइड स्क्वैमस एपिथेलियम कहते हैं। और इनमें केराटिन प्रोटीन नहीं पाई जाती तो इन्हें क्या कहेंगे? Non keratinized stratified squamous epithelium कहेंगे। और इस प्रकार के एपिथेलियम को, यस, इस प्रकार के एपिथेलियम को नीड टू मॉइस्ट एपिथेलियम भी कहते हैं। नीड टू मॉइस्ट एपिथेलियम के नाम से भी इनको जाना जाता है। ऐसी एपिथेलियम जिन्हें हमेशा गीला रखना जरूरी होता है। यस और नो? जैसे स्किन है, अपनी स्किन है, इसे गीला रखना जरूरी नहीं है, इसलिए स्किन कैसी है डियर? केराटिनाइज्ड स्ट्रेटिफाइड स्क्वैमस एपिथेलियम है। स्किन कौन सी एपिथेलियम है? इस नाम में से नॉन वर्ड हटा दो तो जो वर्ड बचा वो स्किन है अपनी, यानी स्किन कौन सी एपिथेलियम हो गई? केराटिनाइज्ड स्ट्रेटिफाइड स्क्वैमस एपिथेलियम हो गई। यस और नो? लेकिन बॉडी में कुछ एपिथेलियम ऐसी पाई जाती है जो कि नॉन केराटिनाइज्ड होती है, तो वो कौन कौन सी होती है डियर, वो अभी देखेंगे। ओरल कैविटी की हो गई, ओरोफेरिंग्स की हो गई, इसके अलावा डियर लिप्स की इनर साइड होगी, कॉर्निया हो गई, यस और नो, और वेजाइना और एनस वाले पार्ट हो जाते हैं। तो ये लेयर कहाँ कहाँ पाई जाती है डियर? ये लेयर प्रेजेंट होती है कहाँ पे? कॉर्निया में, कॉर्निया ऑफ आई में प्रेजेंट होती है, ठीक है। इसके अलावा ओरल कैविटी में प्रेजेंट होती है, एनस में प्रेजेंट होती है और वेजाइना के अंदर भी यही लेयर प्रेजेंट होती है, जिन्हें नीड टू मॉइस्ट एपिथेलियम भी कहते हैं। कॉर्निया वाला पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। तो कॉर्निया के एपिथेलियम वैसे तो आई में पढ़ा चुका हूं, non keratinized stratified squamous epithelium होते हैं। दूसरा सिंपल कोलुमनार एपिथेलियम, इसका मतलब हो जाएगा dear single layer of, single layer of columnar cells, single layer of columnar cells. Yes, simple columnar epithelium with, with villi and microvilli, villi and microvilli, villi और माइक्रोविलाई के साथ में ये प्रेजेंट होगी। तो इसका स्ट्रक्चर देखते हैं किस प्रकार से होता है। तो मान लीजिए एक कोलुमनार सेल ले लिया अपन ने, ये एक कोल, कौन सा सेल लिया है, एक कोलुमनार सेल ले लिया। तो एक कोलुमनार सेल में क्या प्रेजेंट होंगे डियर, विलाइज प्रेजेंट होंगे। इस तरीके से सेल पाई जाती है। तो ये तो हो गई बड़ी बड़ी है, इनको तो बोलेंगे विलाई। और इन विलाई के अंदर भी देखो ये माइनर्ट है, इन्हें बोलेंगे माइक्रो विलाई। तो विलाई एंड माइक्रो विलाई वैसे तो आगे पढ़ाने वाला हूं, बट इनका रोल क्या है, ये इंटेस्टाइन की सरफेस को बढ़ाती है ताकि ज्यादा से ज्यादा एब्जॉर्प्शन हो सके। विलाई माइक्रो विलाई का रोल क्या बच्चों, यही रोल है कि इंटेस्टाइन की सरफेस बढ़ जाए जिससे ज्यादा से ज्यादा एब्जॉर्प्शन वहां पे हो सके। तो सिंपल कोलुमनार एपिथेलियम तो है, लेकिन किसके साथ में होगी डियर, विलाई और माइक्रोविलाई के साथ में प्रेजेंट होती है। अब विलाई माइक्रोविलाई सबसे ज्यादा कहां पाई जाती है आगे देखेंगे, ठीक है। तो दो तरीके की एपिथेलियम पाई जाती है। अब कौन सी एपिथेलियम कहां पाई जाती है देखिएगा। सबसे पहले बात करते हैं dear, yes, oral cavity, oral cavity हो गया। दूसरा बात करेंगे डियर फेरिंग्स यानी oropharynx, oropharynx, then laryngopharynx, laryngopharynx, उसके बाद में ईसोफेगस, ईसोफेगस, ये इंटेस्टाइन शुरू से बना रहे हैं अपन, ओरल कैविटी से एनस की तरफ जाएंगे। ईसोफेगस के बाद में डियर स्टमक, स्टमक के बाद में dear small intestine, small intestine मतलब तीनों पार्ट, इलियम, इस्चियम और जेजुनम। इलियम, सॉरी गलत बोल दिया मैंने, <laughs> इलियम इस्चियम जेजु, इलियम इस्चियम जेजुनम नहीं, यहाँ पे होगी डियर ड्यूओडिनम, जेजुनम और इलियम, डी जे आई, ठीक है। Then after large intestine, large intestine, उसके बाद में डियर रेक्टम और एनस, ये पार्ट हो गए। तो अब बात करते हैं डियर, देखो सबसे पहले बात करेंगे यहां तक जो है अपने प्रेजेंट होगी कौन सी dear, non keratinized stratified squamous epithelium, non keratinized squamous epithelium. और ईसोफेगस, देखो ईसोफेगस का आधा पार्ट तो डियर यही होगी, ईसोफेगस की बात करें तो आधे पार्ट में तो यही प्रेजेंट होगी, और ईसोफेगस के आधे से लेकर के, आधी ईसोफेगस से लेके रेक्टम तक प्रेजेंट होगी डियर कौन सी, तो ईसोफेगस में दोनों एरो जा रहे हैं, इसका मतलब समझ जाएंगे अपर ईसोफेगस है उसमें यही होगी, लेकिन लोअर ईसोफेगस में से लेकर के रेक्टम तक जो प्रेजेंट होगी वो कौन सी होगी dear, simple कोलुमनार एपिथेलियम। कौन सी एपिथेलियम होगी बच्चों? सिंपल कोलुमनार एपिथेलियम होगी। और एनस में अगेन कौन सी होगी डियर? यही होगी, non keratinised stratified squamous epithelium, यही प्रेजेंट होगी। तो मेन जो पार्ट हो गए डियर GI tract के मेन पार्ट हो गए इसोफेगस, स्टमक, स्मॉल इंटेस्टाइन पूरी की पूरी, ठीक है, जिसमें ड्यूओडिनम, जेजुनम, इलियम आ जाएगी। लार्ज इंटेस्टाइन पूरी की पूरी, यस डियर, लार्ज इंटेस्टाइन में सीकम हो गया, सीकम के बाद में ascending colon, transverse colon, descending colon, sigmoid colon, उसके बाद में रेक्टम तक कौन सी मिलेगी? सिंपल कॉलमनार एपिथेलियम ही मिलेगी। और एनस वाले पार्ट में मिलेगी नॉन केराटिनाइज्ड, यही वाली जो ओरल कैविटी के अंदर प्रेजेंट थी, that is the epithelium tissue. और एपिथेलियम टिश्यू इनर मोस्ट लेयर होती है म्यूकोजा की, यस और नो। अब बात करेंगे डियर, दो चीजें मैंने यहाँ पे डिस्कस करी है आपके सामने। पहली तो गोबलेट सेल जो कि म्यूकस का प्रोडक्शन करती है, और दूसरी विलाई एंड माइक्रोविलाई जो कि सरफेस बढ़ाती है जिससे ज्यादा से ज्यादा एब्जॉर्प्शन हो सके। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन बनता है कि गोबलेट सेल या म्यूकस प्रोड्यूसिंग सेल सबसे ज्यादा कौन से पार्ट में पाई जाती है, और सेकेंड वन डियर विलाई और माइक्रोविलाई सबसे ज्यादा कौन से पार्ट में पाई जाती है। तो देखिएगा डियर, गोबलेट सेल, तो गोबलेट सेल का मतलब होता है mucus, mucus producing cell, mucus producing cell. तो ड्यूडिनम में सबसे कम, जबकि इलियम में सबसे ज्यादा, तो इलियम में मैक्सिमम म्यूकस प्रोड्यूसिंग सेल या गोबलेट सेल सबसे ज्यादा कहां पाई जाती है डियर? जैसा कि मैं बताया था कहां पाई जाती है, इलियम में सबसे ज्यादा पाई जाती है, जबकि ड्यूओडिनम में सबसे कम होगी। दूसरा बात करें विलाई एंड माइक्रोविलाई जो कि किसमें हेल्प करेगी dear? Help in increase surface, surface for S U R, surface for absorption, absorption के लिए सरफेस बढ़ाती है। तो ये सबसे ज्यादा पाई जाती है डियर जेजुनम के अंदर। तो जेजुनम में मैक्सिमम, मैक्सिमम विलाई और माइक्रोविलाई कहां पाई जाती है डियर? जेजुनम में पाई जाती है, सेकंड नंबर पे ड्यूओडिनम और थर्ड। तो देखिए इलियम में सबसे ज्यादा गोबलेट सेल थी, वैसे ही जेजुनम में सबसे ज्यादा क्या है डियर? विलाई एंड माइक्रोविलाई होगी। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्पेसिफिकली ये वाला, ये वाला भूल जाना चाहिए से। सबसे ज्यादा विलाई माइक्रोविलाई कहां मिलेगी डियर? जेजुनम वाले पार्ट के अंदर मिलेगी, ठीक है, याद रखिए। और जेजुनम, जेजुनम कौन सा पार्ट है dear? Second part of the small intestine है, यस और नो। सबसे पहला पार्ट स्मॉल इंटेस्टाइन का ड्यूओडिनम, देन आफ्टर जेजुनम और देन आफ्टर इलियम होता है। तो सबसे ज्यादा विलाई माइक्रोविलाई मिलेगी आपको जेजुनम में, उससे कम मिलेगी ड्यूओडिनम में, और सबसे कम मिलेगी डियर इलियम वाले पार्ट के अंदर। That's it.
That is all about today's lecture. तो आज के लेक्चर में अपन ने दो चीजें सीखी है dear. First one is yes embryonic development सीखा जीआई सिस्टम का, और दूसरा अपन ने सीखा histology of the GI tract. GI tract की Histology अपन ने समझी। नेक्स्ट लेक्चर में जो अपन ने पढ़े थे प्राइमरी ऑर्गन, सेकेंडरी ऑर्गन, वहीं से स्टार्ट करेंगे, एक एक करके पढ़ेंगे। ओरल कैविटी है ना, नेक्स्ट बात करें ईसोफेगस, स्टमक, सब चीजों को पढ़ेंगे। लास्ट में एसेसरी ऑर्गन्स भी अपन डिस्कस करेंगे। चलेगा डियर। तो आज के लेक्चर से रिलेटेड कुछ एमसीक्यूज जो मैं लेकर के हमेशा की तरह आज भी लेकर के आया हूं, हर लेक्चर में मेरे एमसीक्यूज रहते हैं डियर। तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है, पढ़िएगा डियर। ओके डियर स्टूडेंट, पहला क्वेश्चन है which germ layer primarily gives rise to the epithelial lining, epithelial lining of the GI tract. GI tract में एपिथेलियम किससे बनती है? तो मैंने बताया एपिथेलियम लेयर हो गई, पैनक्रियाज हो गया, लीवर हो गया और गॉल ब्लेडर हो गया। ये सभी किससे बनती है डियर? एंडोडर्म से बनती है। किससे बनते हैं? एंडोडर्म से बनती है। बाकी की लेयर किससे बनेगी डियर? मीजोडर्म से बनेगी। बाकी की लेयर जैसे मसल हो गई, सब म्यूकोजा हो गई, यस और नो डियर, सब म्यूकोजा हो गई, मसल लेयर हो गई, है ना, और सिरोसा एडवेंटिसिया हो गई, वो सब किससे बनती है डियर? मीजोडर्म से बनती है। That's it. और ओवरऑल किससे बनती है? दोनों योक सैक से बनती है। चलिए नेक्स्ट बात करेंगे, which week of gestational marks the formation of the primitive gut. Primitive gut जिसके तीन पार्ट थे, फोर गट, मिड गट और हाइंड गट, जिससे अलग-अलग पार्ट बनते थे, तो वो कब बनना स्टार्ट हो जाते हैं डियर? तो यार yes, very right answer is third week. Yes और नो? मैंने बताया रेंज वाइज बात करें तो तीन से पांच वीक, बट ऑप्शन ऐसे आ जाए तीन चार पांच तो आंसर देना आपको तीन वीक। रेंज वाले ऑप्शन आते मान लो दो से तीन वीक, तीन से चार वीक, है ना, ऐसे दे देते चार से छह वीक, तो तीन से चार वाला सही हो जाता। तो इस तरीके से याद रखना, जिसमें तीन आता है वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, चलेगा। नेक्स्ट बात करेंगे dear, which of the following type of epithelium lines the stomach. Stomach में कौन सी लेयर पाई जाती है? यस, तो दो ही एपिथेलियम पाई जाती है, ओरल कैविटी, ओरोफेरिंग्स और आपका लेरिंगोफेरिंग्स और इसोफेगस का आधा पार्ट, वहां तक मिलेगी non keratinised stratified squamous epithelium. उससे नीचे इसोफेगस का आधा स्टमक से लेके रेक्टम तक कौन सी मिलेगी dear? Yes, simple columnar epithelium मिलेगी। कौन सी सेल मिलेगी, कौन सी एपिथेलियम मिलेगी dear? Simple columnar epithelium. That's it, right answer is C.
Next question is where is the lamina propria located in relation to the epithelium in GI tract? तो लेमिना प्रोप्रिया, लेमिना प्रोप्रिया कहाँ पाई जाती है? तो लेमिना प्रोप्रिया कहाँ मिलेगी डियर? एपिथेलियम के जस्ट नीचे, एपिथेलियम, तो below the epithelium, yes below the epithelium. तो सबसे अंदर की बात करें तो इंटेस्टाइन में सबसे अंदर एपिथेलियम, फिर अपनी क्या मिलेगी? लेमिना प्रोप्रिया प्रेजेंट होगी, फिर मस्कुलरिस लेयर होगी, मस्कुलरिस म्यूकोजा होगी, फिर उसके बाद में सब म्यूकोजा होगी, सब म्यूकोजा होगी, सब म्यूकोजा के बाद में आपकी सर्कुलर मसल्स होगी, लॉन्गिट्यूडनल मसल्स होगी, ठीक है, और सबसे लास्ट में सिरोसा लेयर होती है, जैसा कि अपन ने पढ़ा है। चलिए नेक्स्ट बात करेंगे dear, during embryonic development of GI system from yolk sac stomach formed by which layer? Stomach का फॉर्मेशन किस लेयर से होगा? फोरगट से, मिडगट से या हाइंडगट से या नन ऑफ द अबव से, किससे होगा डियर? तो मैंने बताया था अपर जो पार्ट होता है डियर, अपर पार्ट में ड्यूडिनम तक के पार्ट का जो फॉर्मेशन होता है किससे होता है? फोरगट से ही होगा। यस और नो? फोरगट से इसका फॉर्मेशन। तो इसी तरीके के क्वेश्चन आ सकते हैं, यस और नो? तो आपको समझ में आ जाए कि थ्योरी से कैसे क्वेश्चन बनते हैं, कैसे क्वेश्चन आ सकते हैं, इसीलिए मैं आपके लिए क्वेश्चन प्रैक्टिस हर वीडियो में लेकर के आता हूं, ताकि आपके अंडरस्टैंडिंग बढ़े, ताकि आप ये चीज सीख पाए कि किस प्रकार से क्वेश्चंस को सोल्व किया जाता है। यस और नो डियर? चलेगा, आगे बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है Peyer's patches found in which of the following? Peyer patches किसमें पाए जाते हैं? Options are lamina propria of stomach, lamina propria of colon, lamina propria of ileum, all of the above. ये तो गलत है। तो कहाँ मिलते हैं dear? Lamina propria of ileum में मिलते हैं। और लेमिना प्रोप्रिया किस लेयर में पाई जाती है dear? Mucosa layer, mucosa layer. Exam में कंफ्यूज मत होना, ऑप्शन ऐसे भी आ सकते हैं, mucosa of ileum, mucosa of colon, mucosa of stomach, yes और नो? क्योंकि लेमिना प्रोप्रिया जो पार्ट है वो किसकी है? म्यूकोजा लेयर की ही तो पार्ट है। तो ऑप्शन ये भी दे सकते हैं म्यूकोजा ऑफ इलियम, ठीक है। लेमिना प्रोप्रिया ढूंढते रहो कहीं, ठीक है, क्योंकि लेमिना प्रोप्रिया पार्ट है किसका? म्यूकोजा का। और ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, very very important question. Yes dear. तो यस डियर, आज के लेक्चर में अपन ने काफी सारे क्वेश्चन कॉन्सेप्ट सीखे। इसी तरीके से अपन Digestive System में बढ़ते जाएँगे, पढ़ते जाएँगे। आप पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, हँसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। Thank you.